ऐसे नाचने गाने वाले कितने घूमते हैं कि हमारे सबसे बड़े बाबा चीन में कैद हैं।
gyanvapi masjid का मुद्दा चल रहा है, वो तो कोई पूछ नहीं रहा।
कौन? मस्जिद चलेगी, मंदिर चलेंगे, यहाँ ना शिक्षा चलेगी, ना रोजगार चलेगा, ना महंगाई चलेगी।
हम्म हम्म।
हाँ तो जब परेशान हो लोग, खाने को नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे? तो ले, ले सड़कों सड़कों पे तो नहीं आ रहे कोई।
पर तो मंदिर में जाएंगे क्यों? सड़कों पे आवे कौन आ रहा? जो सड़कों पे आ रहा उसके डंडा मार रहे, उसे ही देशद्रोही बता के जेल भेज दे।
अच्छा, तो gyanvapi masjid है, वहाँ के महंत ने खुद वहाँ की हिस्ट्री बताई है, आपने नहीं सुना महंत का इंटरव्यू?
तो क्या करे जनता? क्या क्या बताइए महंत ने, बता दो।
उन्होंने ये कहा कि उस फव्वारा है, मैं बचपन से जा रहा हूँ।
फव्वारा ये मैं बचपन से वहां जा रहा हूँ।
जब वहाँ पता नहीं महंत बता रहे तो उनकी मान लो ना, तुम अपने महंत की मानो ना, तुम संविधान को मानो ना, तुम सुप्रीम कोर्ट को मानो, तो फिर जिसकी माननी उसकी मान लो।
अब आपको नहीं पता, जब gyanvapi masjid की सर्वे हो रही थी तो बाहर आते ही जिन लोगों ने सर्वे में थे उन लोगों ने कहा है बाबा मिल गए।
क्यों, कहाँ खो रहे थे बाबा? इन जितने भी जितनों को बाबा मिल गए ना, इन सबसे कहो कि हमारे सबसे बड़े बाबा चीन में कैद हैं, उनको छुटाओ।
हाँ। अच्छा, वही yogi जी।
है हिम्मत तो जाओ, हिंदुस्तान में तो करेंगे, क्योंकि यहाँ इनका बाप बैठे हुए हैं ना, वो इन्हें बचा लेते हैं।
अच्छा,
वहाँ जाओ चीन में, चीन में बाबा कैद हैं। मानसरोवर यात्रा पे जाते हैं, वहाँ बाबा कैद हैं, उन्हें छुटा लो, दूसरे देश में कैद है।
तो एक नारा लगा था पहले, अयोध्या तो झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, तो अब कस-, काशी में आ गए।
नहीं नहीं, अच्छा मथुरा काशी थोड़ा ही है।
अच्छा।
जब यहाँ पे पूरे भारत में मुगलों का राज था तो मुगलों का तो पूरी जगह राज था, और लाल किला भी मुगलों ने बनाया, तो हो सके जहाँ प्रधानमंत्री खड़े होकर भाषण दे रहे हो उसके नीचे भी हमारे शिव जी shivling हो, तो वहाँ खुदाई करो।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, पहले
क्योंकि जहाँ सेंट्रल विस्टा बन रहा है उसे भी और सौ दो सौ मीटर नीचे खोद के देख लो, हो सकता है वहाँ भी बाबा दब रहे हो।
अच्छा,
हाँ, राष्ट्रपति भवन के नीचे भी है, संसद संसद भवन में भी है, हाँ पूरे देश में है, मुगल है, पता नहीं कहाँ कहाँ मंदिर ढाए होंगे।
कहना क्या चाहते हैं, कहना क्या चाहते हैं अब आप?
वो मंदिर तुम्हें याद है।
अच्छा,
और जब उसमें बनारस में कॉरिडोर बनाने के लिए सैकड़ों मंदिर ढाए, अरे सुन, सैकड़ों मंदिर ढाए और वहां पे जितने shivling थे वो नालियों में दौड़ रहे थे, उसमें तुम्हारी आस्था नहीं थी, बस उसी में आस्था है।
तो gyanvapi masjid, हाँ। हम्म, तो gyanvapi masjid भी बनारस में ही है,
और वे मंदिर जो ढाए थे वे भी बनारस में ही हैं,
तो वो तो विकास के लिए,
वो तो
पाकिस्तान में नहीं थे।
विकास के लिए ना
विकास के लिए ना कॉरिडोर
अच्छा,
कॉरिडोर बना।
बनवाया है।
जब तुम्हें विकास ढाना है तो तब तुम अपने मंदिर भी ढा दोगे, मस्जिद भी ढा दोगे, तब तुम्हारी आस्था नहीं होगी। जब तुम्हें धर्म के नाम पे वोट चाहिए तो तुम्हारी आस्था आ जाएगी।
अब कंगना रनावत गई थी काशी, उन्होंने कहा था काशी के कण कण में भगवान है।
ये कौन है?
एक्टर हैं,
ऐसे नाचने गाने वाले कितने घूमते हैं। हाँ,
लेकिन ताऊ जो कॉरिडोर की बात कर रहे हो, कॉरिडोर तो इतना अच्छा बना है ना, विकास तो किया ना बनारस का,
मैं कह रहा हूं विकास, तुम्हें विकास चाहिए, तुम्हें आस्था चाहिए?
दोनों ही चाहिए,
दोनों चाहिए ना।
नहीं, एक एक चीज रखो, नहीं तुम्हें हिंदुस्तान चाहिए या मंदिर चाहिए ना, तुम दोनों चाहिए ही नहीं तुम लोगों को।
दोनों ही चाहिए, दोनों ही चाहिए।
तुम्हें अगर दोनों चाहिए थे तो वहां हिंदू हो या मुसलमान हो, फिर तुम वहां लड़ते क्यों हो? क्यों लड़ते हो?
मंदिर मंदिर मैं कहता हूँ हिंदू उसे shivling मान के पूजते रहो, मुस्लिम उसे फुहारा मानते रहो।
हम्म। वही अब पहले
अगर तुम्हें अगर तुम्हें दोनों चाहिए तो ये चलाओ, नहीं तो एक तरफ रहो, तुम हिंदू की तरह मानो तो shivling मानो।
वहीं
पहले gyanvapi masjid थी, फिर ताजमहल, अब कुतुब मीनार की बारी है।
अरे मैं तो कह रहा हूँ लाल किले की भी आएगी, हाँ अभी और भी आएंगे,
अच्छा।
जामा मस्जिद की भी बोला है ना, वो हिंदू महासभा ने जामा मस्जिद की खुदाई के लिए प्रधानमंत्री को लेटर लिखा है, लिख दिया।
सब आएंगे, सब आएंगे 2024 तक। हाँ, लिखो ना, तो प्रधानमंत्री बोलता क्यों नहीं, बोलता क्यों नहीं?
प्रधान वो तो कोर्ट के मैटर है ना, प्रधानमंत्री क्यों बोलेंगे?
और तो फिर इनकी इनकी थूथड़ी बंद करो भाई। जब तुम या तो एक तरफ रहो या तो कहो कोर्ट का मामला है, तो कोर्ट जो निर्णय देगा वो सबको मान्य होगा। तुम्हारे यहाँ संविधान बड़ा है या सरकार बड़ी है, बताओ?
संविधान बड़ा है।
संविधान बड़ा है।
संविधान बड़ा तो संविधान को मानो, जो न्यायालय न्याय निर्णय देगा उसे मंदिर कह देगा तो मंदिर मान लियो, मस्जिद कह देगा तो मस्जिद मान लियो।
केशव प्रसाद मौर्य ने कहा तो था कि आज के दिन यहाँ पे बाबा मिले हैं।
अरे उसे स्टूल मंत्री की कोई बात नहीं करनी, वो स्टूल मंत्री है, उसे खुद पता नहीं है क्या बोल रहा है।
अच्छा, पहले डिप्टी सीएम रहे हैं।
डिप्टी क्या होता है? संवैधानिक पद नहीं है डिप्टी सीएम। हमारे हमारे संविधान में कहीं नहीं लिखा डिप्टी सीएम का कोई संवैधानिक पद है।
अच्छा।
ये तो वो है कि जब तुझे कुछ ना मिले तो तुझे यो बना दिया, बस तू खुश रह।
अच्छा, तो क्या आपको क्या लगता है gyanvapi masjid में क्या है, फव्वारा या shivling?
हाँ, मुझे क्या पता क्या है, मैं गया ही नहीं देखने।
आपने इतनी न्यूज नहीं देखी टीवी पे?
तो न्यूज़ से क्या हो रहा?
तो क्या लगता है आपको जो एक फोटो
चाटुकार मीडिया क्या दिखा रहा है, दलाल मीडिया क्या दिखा रहा है, मैं नहीं देखता।
जो एक फोटो वायरल हुआ था, काफी वायरल हुआ है।
मैं क्या फोटो में क्या हो रहा है, फोटो में कोई उसे shivling कह रहा, कोई उसे फुहारा कह रहा, तो जो भी होगा मुझे कुछ नहीं लगा।
हाँ। हम्म। आपको क्या लगा फोटो देखकर?
मैं संविधान के साथ हूँ, जो न्यायालय निर्णय कर देगा वो मान्य है।
अच्छा।